ब्लैक वाली गाड़ी, ब्लैक वाली गाड़ी, ब्लैक वाली गाड़ी, हम उसी उसी के बिल्कुल बिल्कुल बगल में वो गाड़ी हम लगाएंगे। और ये देखिए रिपब्लिक भारत, रिपब्लिक भारत इस वक्त दीपिका की गाड़ी के बगल में।
मैनेज कर लेंगे, मैनेज कर लेंगे, एडजस्ट कर लेंगे, मैनेज कर लेंगे।
आप समझ जाएंगे इनका किसानों से असल में कोई लेना देना नहीं।
सुन लीजिए, दीपिका जी भी गई थी जे एन यू।
सेना के सम्मान पर ये जो आपका ऐसे है, ये अनूठा है sir.
Main stream media visual news दिखाने का एक बहुत ही अहम जरिया है, पर आज के समय में न्यूज़ की जगह मेन स्ट्रीम मीडिया में एंटरटेनमेंट ज़्यादा दिखाई देने लगा है। न्यूज़ भी किसी टीवी सीरियल से कम नहीं दिख रही। आज के समय में देश में किसानों का बड़ा हंगामा जारी है, पर हमारे मीडिया में उनको तो कवरेज नहीं मिलेगा। मीडिया सुशांत केस से ड्रग केस में पहुंच गया है। पहले रिया से रिपब्लिक टीवी वाले सवाल कर रहे थे कि आप ड्रग लेती हैं।
रिया, आप ड्रग्स पार्टीज ऑर्गेनाइज करती थी। रिया, रिया आपने एम डी ए में ड्रग्स लिया है। रिया, रिया आपने एम डी ए में ड्रग्स लिया है। रिया आप हश और बड लेती थी। रिया, रिया आप हश बड लेती थी। वीड, आपका चैट पूरा रिट्रीव हुआ है। सत्तर सत्तर चैट आपके रिट्रीव हुए।
और अब न्यूज़ चैनल्स की टी आर पी को लड़ाई को लेकर एक video वायरल हो रहा है, जिसमें न्यूज़ वाले अपनी कार से ही दीपिका पादुकोण की कार का पीछा कर रहे हैं और उस कार के सामने पहुंचते ही रोड पर ही सवाल कर रहे हैं।
दीपिका आगे वाली ब्लैक वाली गाड़ी, ब्लैक वाली गाड़ी, ब्लैक वाली गाड़ी, हम उसी उसी के बिल्कुल बिल्कुल बगल में वो गाड़ी हम लगाएंगे। और ये देखिए रिपब्लिक भारत, रिपब्लिक भारत इस वक्त दीपिका की गाड़ी के बगल में गाड़ी है। क्या दीपिका आप ड्रग्स लेती है? दीपिका, दीपिका पादुकोण बताइए, दीपिका पादुकोण बताइए, क्या आप ड्रग्स लेती है? फिलहाल ये मर्सिडीज गाड़ी जो दीपिका पादुकोण।
तीन गाड़ियां, पहले भी कहा जाता कि तीन गाड़ियां उसके साथ चलेंगी और उसी बीच वाली गाड़ी में दीपिका पादुकोण है। ये देख सकते हैं कि पहले ये गाड़ी है, उसके बीच में जो गाड़ी है वो दीपिका पादुकोण इस गाड़ी में बैठी हुई है। जा रही है जो गाड़ी, ये कैमरामैन दिखाएंगे, इस गाड़ी में कहा जा रहा है कि दीपिका पादुकोण है।
खैर, ये तो ऐसे ही कोई ना कोई नया टारगेट ढूंढते रहेंगे और उसके पीछे लगते रहेंगे, पर अर्नब ने एक टारगेट पक्का पकड़ कर रखा हुआ है, वो है तक चैनल को, जिसका जिक्र वे अपनी अक्सर हर डिबेट में कर ही देते हैं और मजाक भी उड़ाते हैं।
आपको लगता है कि मैनेज कर लेंगे प्रेम शुक्ला जी, इनको लगता है मैनेज कर लेंगे, मैनेज कर लेंगे, मैनेज कर लेंगे, एडजस्ट कर लेंगे, मैनेज कर लेंगे। और ये कहते हैं कि बात ज्यादा गड़बड़ आ गई तो हम तक को फोन कर देंगे। दोस्तों ये ये कहते हैं, ये कहते हैं प्रेम शुक्ला जी, ये कहते हैं हमें
बॉलीवुड से बेशक खत्म करिए, बेशक खत्म करिए बॉलीवुड से, देश के और खत्म करते हैं।
इंटरव्यू करा देंगे।
अक्सर दंगल हमने अखाड़े में देखा है या फिर टीवी स्टूडियो में हमने पत्रकारों के सामने नेताओं को लड़ते भी देखा होगा, पर इस बार तो पत्रकार ही आपस में भिड़ गए। देखिए ये वायरल video.
इस हफ्ते सरकार ने तीन फार्म बिल्स राज्यसभा में पास कराए, जिस पर किसान तो आंदोलन कर ही रहे थे, पर राज्यसभा में भी खूब हंगामा हुआ। खैर राज्यसभा में ऐसा नहीं होना चाहिए था, पर राज्यसभा में खूब हंगामा हुआ, माइक भी तोड़े गए। ऑपोजिशन ये चाहता था कि वॉइस वोट में बिल ना पास हो बल्कि इस पर वोटिंग हो। इसके अलावा और भी कई कारण थे, पर मीडिया उस दिन भी ड्रग केस में बिजी ही दिखा।
कौन किसको बदनाम कर रहा है, कौन किसको बदनाम कर रहा है, बताइए मुझे। उद्धव जी, आपके नाक के नीचे बॉलीवुड में ड्रग्स का धुआं उड़ रहा है।
बॉलीवुड में क्या गैंग वॉर शुरू हो गई है? अनुराग कश्यप पर आरोप है क्या इसीलिए तख्ती गैंग खामोश है? बॉलीवुड की डर्टी पिक्चर के डायरेक्टर कितने हैं?
जब बारी बॉलीवुड के अंदर डर्टी पिक्चर की आती है तो वो खामोश हो जाते हैं। क्या बॉलीवुड का ये सेलेक्टिव एजेंडा है?
बॉलीवुड में गंदगी की एक नई परत खुल गई है। अनुराग कश्यप जैसे डर्टी डायरेक्टर भी हैं जो कि सेक्सुअल हरासमेंट करते हैं और उनको कवर फायर देती है तापसी पन्नू।
पर एक पत्रकार ने अपने शो में ये मुद्दा उठाया। सुनिए उन्होंने क्या कहा इस सब हंगामे पर।
इन सांसदों का किसानों से क्या लेना देना है? क्या ये किसान खुद हैं? क्या ये किसानों की राजनीति करते हैं? क्या किसानों के प्रति इन्होंने पहले कुछ किया है? आप समझ जाएंगे इनका किसानों से असल में कोई लेना देना नहीं है। इन्हें कोई मतलब नहीं है कृषि से या किसानों से, इन्हें मतलब है सिर्फ राजनीति करने से।
इसके अलावा सुधीर ने किसान प्रोटेस्ट को विपक्ष की साजिश बताया था।
जो विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं इनमें से ज्यादातर लोग वो हैं जो किसी ना किसी राजनीतिक पार्टी से संबंध रखते हैं और ये सारे विरोध प्रदर्शन जो आपको दिख रहे हैं ये ज्यादातर राजनीतिक हैं, जिन्हें अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी यहाँ पर अपना समर्थन देकर अपनी ताकत दिखाने के लिए प्रदर्शन इनसे करवा रही हैं। ये सब इन्हें लिख कर दिया गया है ताकि ये प्रदर्शन करें, फिर इनकी तस्वीर टीवी पर आएगी और फिर पूरे देश में एक माहौल बनेगा।
चाहे मीडिया इसकी फेवर में हो या ना हो, किसी न किसी द्वारा मुद्दा तो उठाया गया। खैर रिया के बाद मीडिया को अब दीपिका के रूप में एक नया टारगेट मिल चुका है। कोई भी कारण हो, दीपिका का इस केस से जोड़ने का कारण ढूंढ ही लेते हैं। टाइम्स now की एक डिबेट में गेस्ट आर्शी खान कंगना को ड्रग्स केस में जांच के दायरे में लाने की बात कर रही थी।
इसी बीच एंकर नविका ने इस बात को दीपिका के जे एन यू जाने से जोड़ दिया।
कि कंगना रनावत जिसके लास्ट दो हज़ार सोलह में जो ड्रग्स लेकर जिसने खुद ने कबूलनामा किया है कि मैं ड्रग एडिक्ट थी, अध्ययन सुमन ने बोला कि मैंने उसको ड्रग उसको फोर्स किया ड्रग्स के लिए, तो सिर्फ दीपिका पादुकोण को क्यों पूछा जा रहा है इतना ज्यादा? कंगना रनावत क्यों बेचारी बन रही है शहजाद पूनावाला? We are हम हम ड्रग्स को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम ये चीज बोल रहे हैं कि जिस जिसने किया है उन सबसे
अब आरसी जवाब सुनोगी? सवाल आ गया, अब जवाब सुनो। आरसी जवाब सुनो, ठीक है ना?
अर्शिया जी, अर्शिया
आरसी
पूछताछ होना चाहिए।
जी,
जवाब दूं?
शहजाद पूनावाला
अर्शिया जी, आप जवाब भी सुन लीजिए।
नाविका जी मैं जवाब दूं?
दीपिका जी भी गई थी जे एन यू,
अब सवाल का जवाब भी तो
जी
दीपिका जी
ले लो।
जी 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 मैं दीपिका जी को सपोर्ट नहीं कर
गई थी जे एन यू, रोई थी वो वहां,
और
रही हूँ।
वो रोई थी कन्हैया कुमार के साथ
मुझे जवाब देने दीजिए, मैं इसका जवाब देता हूँ।
बोलिए मैडम,
ठीक है, मैं इसका जवाब देता हूँ नाविका।
वहां रोई थी, बट शहजाद पूनावाला जवाब दे रहे हैं, सुन लीजिए।
ये वही नविका है जब कंगना उनके सामने एक एक्ट्रेस पर आपत्तिजनक टिप्पणी कर रही थी तब वह चुप बैठी थी और ना उनसे रोका और ना ही टोका।
Play with my life or to get my property ruined. Even Urmila Matondkar, she is a soft porn star. No, I know it's very blatant, but no, I want to ask you, she's not known for her acting for sure. What is she known for? For doing soft porns, right? If she can get a ticket, why won't I get a ticket?
Debate अब बॉलीवुड पर हो रही है तो बीच में नेताओं का क्या काम, और एंकर का भी काम कम होता दिखाई दे रहा है। कुछ डिबेट में तो गेस्ट डिबेट के दौरान सोते भी दिखे। यही होगा अगर डिबेट ऐसे मुद्दों पर होगी जिसका आम आदमी की निजी जिंदगी से कोई ताल्लुकात ही नहीं। आज तक की डिबेट की एक और video काफी वायरल हो रही है जिसमें एक गेस्ट में जिसमें एक गेस्ट ने शिवसेना और कंगना के बीच विवाद का एक नया ही एंगल निकाल दिया। आप भी देखिए ये डिबेट।
शिव सैनिक जो भी हैं औरतों की इज्जत करते हैं, क्योंकि ये कि कंगना इसलिए कि महिला थी, उनकी मारपीट नहीं की, उन, उनके घर पे बुलडोजर लगा दिया और जो सेना के आदमी थे उनके साथ हाथापाई हो गई। तो मेरे ख्याल से ये बात तो माननी पड़ेगी कि औरतों की इज्जत इतनी तो करते हैं कि हाथापाई नहीं करते हैं।
नासिर साहब, इस इससे बेतुकी बात मैंने सुनी नहीं है सर लाइफ में।
Thank you,
<laughs>
क्या कह रहे हैं आप?
thank you, thank you.
ये क्या बोल रहे हैं साहब आप?
ये क्या बोल रहे हैं सर आप?
नहीं बताओ आप क्या बात कर रहे हैं?
आप कह रहे हैं महिलाओं का सम्मान करते थे इसलिए बी एम सी का क्रेन
ये
नहीं, इतनी
भिजवा दिया,
बताओ उनको उनके साथ
बेइज्जती नहीं करते, महिलाओं पे
और,
हाथापाई नहीं की तो सम्मान
हाथ नहीं उठाते,
और
है, वो तो वहां थी नहीं।
महिलाओं पे ऐसे ऐसे ऐसे।
शिवसेना के सम्मान पर ये जो आपका ऐसे है, ये अनूठा है सर,
अंजना जी देखिए कैसे कैसे
जी, thank you, thank you, thank
अनूठा ऐसे है।
तर्क गढ़े जा रहे हैं।
you, thank you, thank you.
अब हम तो मीडिया के बारे में क्या ही टिप्पणी करें, मीडिया ने असल मुद्दों से ध्यान हटाने का तरीका ढूंढ लिया है। न्यूज चैनल अब एंटरटेनमेंट चैनल बन गए हैं। चर्चा उन मुद्दों पर हो रही है जिसका असर बच्चों पर भी बुरा पड़ सकता है। Bureau report, Punjab Today T V.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.